बना बनाया घर खरीदने के बजाय खुद से घर की कंस्ट्रक्शन करवाने वालों के पास एक एडवांटेज होती है। वो ये कि वे खुद से डिसाइड कर सकते हैं कि उन्हें कहां किस जगह कितने स्विचेज और socket लगाने हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो according to national building code आज मैं आपको स्विच और socket प्लेसमेंट की कंप्लीट डिटेल देने जा रहा हूं कि आपको किस जगह कितने स्विच और socket लगाने चाहिए ताकि इन फ्यूचर आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम न फेस करनी पड़े। तो अगर आप भी अपना घर बनवा रहे हैं तो ये वीडियो जरूर देखें, आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी। और घर के लिए मिनिमम स्विच socket रिक्वायरमेंट जानने से पहले आपको तीन बातें जरूर ध्यान में रखनी है। पहली कि आपको जो भी स्विच socket लगवाने हैं वो फायर रेजिस्टेंट होने चाहिए, कम से कम उनकी फायर रेटिंग दो से तीन घंटे की तो होनी ही चाहिए। दूसरी बात कि स्विच और socket कितने लगने हैं, ये बात टोटली आपकी रिक्वायरमेंट और टाइप ऑफ लोड पर डिपेंड करती है। इसमें आप जरा भी कंफ्यूज ना हो, जितनी आपकी रिक्वायरमेंट हो उतने लगवाएं। और तीसरा, जो अप्लायंसेस ज्यादा करंट कैरी करते हैं जैसे geyser, purifier, kitchen oven, fridge और एयर कंडीशनर वगैरह, पहला तो उनके लिए हमेशा 15 से 16 एम्पियर के स्विच socket लगाने हैं। दूसरा, ये थोड़े हायर लेवल पर लोकेट होने चाहिए। और नॉर्मल अप्लायंसेस के लिए आपको 6 एम्पियर तक के स्विच socket यूज करने हैं। तो ये तीन बातें आपको स्विच socket इंस्टॉल करने से पहले जरूर ध्यान में रखनी है। तो आइए अब हम देखते हैं कि हमें घर में मिनिमम कितने स्विच और socket रखने चाहिए। नंबर वन, अगर मैं लिविंग रूम की बात करूं तो लिविंग रूम में आपको 6 एम्पियर के कम से कम 5 socket और 5 स्विच तो रखने ही हैं। जैसे एक टीवी के लिए, एक डीटीएच के लिए, एक पॉइंट प्रेस वगैरह के लिए, एक फोन चार्जिंग के लिए और एक पॉइंट आप स्पेयर में रखें मॉस्किटो रेपेलेंट वगैरह के लिए। तो लिविंग रूम में कम से कम 6 एम्पियर के 5 socket और 5 स्विच जरूर रखें। और डोंट वरी, आपको नोट बनाने या स्क्रीनशॉट लेने की कोई जरूरत नहीं है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको इस पूरी डिटेल की पीडीएफ और एक्सेल शीट दोनों दे दूंगा। सेकंड, अगर लिविंग रूम में 16 एम्पियर के स्विच socket की बात करूं तो आपको 2 socket और 2 स्विच लिविंग रूम में जरूर देने हैं। वो क्यों? एक एयर कंडीशनर के लिए और एक स्पेयर में। और स्विच बोर्ड में 6 एम्पियर के 5 स्विच भी देने हैं, 2 स्विच लाइट के लिए, 2 फैन के लिए और एक एंट्रेंस लाइट के लिए। तो यह है लिविंग रूम की minimum switch socket requirement. Next, अगर bedroom की बात करें तो bedroom में आपके 6 एम्पियर के 3 socket और 3 स्विच रहेंगे, TV, DTH, phone charging, night lamp और स्टडी के लिए। 16 एम्पियर का एक socket एक स्विच लगाना है एयर कंडीशनर एसी के लिए और 6 एम्पियर के टोटल 3 सिंगल स्विच देने हैं लाइट, पंखे और नाइट लैंप के लिए। तो bedroom में आपके मिनिमम इतने स्विच socket तो जरूर हो, बाकी आप ज्यादा भी रख सकते हैं अपनी जरूरत के हिसाब से, पर मैं यहां आपको मिनिमम रिक्वायरमेंट बता रहा हूं, इससे कम स्विच socket आपको नहीं रखने चाहिए। नेक्स्ट, अगर बात करें किचन की, तो किचन में आपको 6 एम्पियर के 3 socket 3 स्विच रहेंगे, रेफ्रिजरेटर, मिक्सर और चिमनी, इन तीनों के लिए एक एक, और 16 एम्पियर के 2 socket 2 स्विच रखने चाहिए, एक माइक्रोवेव के लिए, दूसरा प्योरीफायर के लिए, और 6 एम्पियर के 3 स्विच रखने हैं, एक लाइट का, एक पंखे का और एक एग्जॉस्ट फैन का। तो आपको किचन में इतने स्विच socket जरूर लगवाने हैं। नंबर 4 है बाथरूम।
बाथरूम में आपको 6 एम्पियर का सिर्फ एक स्विच और socket रखना है सेविंग रेजर की चार्जिंग पर्पज के लिए। 16 एम्पियर का भी एक ही स्विच और socket रहेगा। यहाँ गलती से दो हुए हैं, जिसमें आपका गीजर लगेगा और 6 एम्पियर के सिंगल स्विच दो रहेंगे, एक लाइट का और एक एग्जॉस्ट फैन का। नेक्स्ट है डाइनिंग रूम। डाइनिंग रूम में आपको 6 एम्पियर का एक socket और एक स्विच रखना है, सिर्फ फोन चार्जिंग पर्पज से। यहाँ 16 एम्पियर स्विच socket की नीड नहीं होती और 6 एम्पियर के यहाँ आपको तीन सिंगल स्विच रखने हैं, एक लाइट का, एक पंखे का और एक एग्जॉस्ट फैन का। छठा आता है हमारा वेट एरिया, मींस वह एरिया जहां हमेशा पानी का काम होता है। तो आपको वेट एरिया में 6 एम्पियर के स्विच socket नहीं देने हैं, आपको 16 एम्पियर का एक स्विच और एक socket रखना है वॉशिंग मशीन और पानी की मोटर वगैरह के लिए, और दो 6 एम्पियर के सिंगल स्विच रखने हैं लाइट, फैन और एग्जॉस्ट के लिए। नेक्स्ट है गैरेज या पार्किंग का एरिया। गैरेज या पार्किंग एरिया में आपको 6 एम्पियर का एक स्विच और socket जरूर देना है, इसे आप इमरजेंसी में यूज करने के लिए रखेंगे। और 6 एम्पियर के तीन स्विच देने हैं बाहर की लाइटिंग वगैरह के लिए। और लास्ट आ जाता है आपका वरांडा या गैलरी का एरिया। वरांडे में आपको 6 एम्पियर का एक socket स्विच हर 10 स्क्वायर मीटर एरिया में देना चाहिए और 6 एम्पियर के तीन स्विच तो कम से कम देने ही है लाइटिंग के लिए। तो फ्रेंड्स, ये है पूरे घर के लिए मिनिमम स्विच socket रिक्वायरमेंट। आइए एक बार टोटल नंबर देख लेते हैं। तो लिविंग रूम में 6 एम्पियर के 5 socket 5 स्विच, 16 एम्पियर के 2 और 6 एम्पियर के सिंगल स्विच 5। bedroom में 6 एम्पियर के 3, 16 एम्पियर का 1 और 6 एम्पियर के सिंगल स्विच 3। किचन में 6 एम्पियर के 3, 16 एम्पियर के 2 और 6 एम्पियर के 3 सिंगल स्विच। बाथरूम में 6 एम्पियर का 1, 16 एम्पियर का भी 1 और 2 सिंगल स्विच 6 एम्पियर के। डाइनिंग रूम में 6 एम्पियर का 1 और 3 6 एम्पियर के सिंगल स्विच। वेट एरिया में 16 एम्पियर का 1 और 2 सिंगल स्विच 6 एम्पियर के। पार्किंग एरिया में 6 एम्पियर का 1 और 3 सिंगल स्विच 6 एम्पियर के। और वरांडा में एक socket स्विच 6 एम्पियर का और 3 सिंगल स्विच 6 एम्पियर के। तो अगर आप टोटल देखें तो 6 एम्पियर के हो जाएंगे 15 socket और 15 स्विच, 16 एम्पियर के हो जाएंगे 7 socket प्लस 7 स्विच और सिंगल 6 एम्पियर स्विच हो जाएंगे 24। तो ये आपके घर की स्विच socket की मिनिमम रिक्वायरमेंट है। अगर आपका House टू बी एच के है और 2 बाथरूम है तो इसी हिसाब से bedroom और बाथरूम की क्वांटिटी बढ़ा लो, पर इससे कम स्विच और socket घर में न रखें। ओके फ्रेंड्स, तो आई होप कि ये जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी। और हाँ, इस वीडियो की एक्सेल और पीडीएफ कॉपी के लिए आप हमें डायरेक्ट मैसेज करें हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर, आपको एक्सेल और पीडीएफ कॉपी दोनों भेज दी जाएंगी। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए जल्द मिलता हूं हमारी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए एक और बेहतर जानकारी के साथ। और वीडियो में यहां तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद guys. So see you in the next video lecture guys, thanks for watching and have a nice day.